नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 30 अक्टूबर 2022 के डेली News Analysis और साइंस एंड टेक एनालिसिस में आपका स्वागत है। कौन-कौन सी न्यूज़ हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं? तो एक न्यूज़ तो ये है कि 2021 में J&K में टेरर एक्टिविटीज बढ़ी हैं, यूएन पैनल को इंडिया ने बताया। और इंडिया का ये बोलना है कि चूँकि पाकिस्तान एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट में था, तो ग्रे लिस्ट में होने के चलते पाकिस्तान को मजबूरी या कह लो प्रेशर में आके अपनी टेरर एक्टिविटीज को कम करना पड़ा। पहले तो क्या है कि पाकिस्तान में ओपन पब्लिक रैलीज हुआ करती थी, जहां पे ओपन बेसिस पे टेररिज्म का रिक्रूटमेंट होता था टेररिस्टों का। लेकिन जब 2018 में ग्रे लिस्ट में डाला गया पाकिस्तान को, उसके बाद से ये जो ओपन डिस्प्ले था टेररिज्म का, ये कम हो गया। लेकिन चूँकि अब एफएटीएफ से हटा दिया गया है और 2021 के एंड में ही ये बातें होने लगी थी कि पाकिस्तान को एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट से हटा दिया जाएगा, तब से ओवरऑल टेररिज्म बढ़ा है। मतलब ओवरऑल इंडिया ये बताने की कोशिश कर रहा है कि एफएटीएफ की ग्रे लिस्टिंग से पाकिस्तान थोड़ा डरा है। तो ये क्या न्यूज़ है, इसको देखेंगे। फिर नए अमेंडेड IT rules के रिस्पेक्ट में एक हाई लेवल के ब्यूरोक्रेट कुछ कह रहे हैं, राजीव चंद्रशेखर साहब, इसको देखेंगे। फिर कलनमाक राइस से रिलेटेड एक आर्टिकल है, इसकी बात करेंगे। फिर curcumin compound, immunity boosting ability of curcumin compound, जिससे कैटल में जो मास्टिटिस नाम की बीमारी होती है, जो काऊ का मेमोरी ग्लैंड होता है, मेमोरी ग्लैंड, उसमें जो प्रॉब्लम हो जाती है, उसके रिस्पेक्ट में एक आर्टिकल, इसको देखेंगे। फिर ईस्टर्न लद्दाख के अपोजिट में चाइना अपने साइड पे रोड्स को अपग्रेड कर रहा है, अपना साइड क्या है तो वर्क सही इन इंडिया का, चाइना ने कब्जा लिया, तो इस न्यूज की बात करेंगे। साइंस एंड टेक में AMR anti microbial resistance के रिस्पेक्ट में एक आर्टिकल है, इसको देखेंगे। बनाना जो एक हाईली न्यूट्रिशियस फूड है, इसके बारे में बात करेंगे। फिर neural precursor cells, bipolar disorder जिससे लोग अफेक्ट होते हैं, और जो लोग जो कि बाइपोलर डिसऑर्डर से अफेक्टेड नहीं है, उनके नर्व्स में सेल किस प्रकार से काम करती हैं, इसके बारे में एक आर्टिकल, इसको देखेंगे। और छोटी-छोटी तीन साइंस एंड टेक से रिलेटेड न्यूज है, वो भी मैं आपको बताऊँगा। तो लगभग छह साइंस एंड टेक की न्यूज है और पाँच से छह इंपॉर्टेंट Current Affairs की न्यूज सब डिटेल में देखेंगे। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए। इंस्टाग्राम पे आपसे जुड़ता हूँ, Telegram Group पे आपको लेक्चर की पीडीएफ और नोटिफिकेशन दोनों मिल जाती है। Word of the day, left out in the cold. Left out in the cold मतलब इग्नोर हो जाना, मतलब ओवरऑल किसी को छोड़ देना, इग्नोर कर देना, बुरी पोजीशन में छोड़ देना। जैसे किसी को मदद की जरूरत थी, ठंडी थी, आपने उसको कार में लिफ्ट नहीं दी, छोड़ दिया, तो left out in the cold. जरूरी नहीं हो ठंडी से रिलेटेड हो, मतलब किसी को मुश्किल सिचुएशन में छोड़ के निकल जाना, इसको आप बोलते हो left out in the cold. तो GS paper 3, government policies and intervention, cyber security से रिलेटेड पहली news. Minister of state for electronics Rajeev Chandrasekhar साहब ने बोला है कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रूल्स में जो नए अमेंडमेंट किए गए हैं, ये अमेंडमेंट बहुत जरूरी है इंटरनेट को सेफ, ट्रस्टेड और अकाउंटेबल स्पेस बनाने के लिए। और ये अमेंडमेंट अकाउंटेबल बनाएँगे ट्विटर और फेसबुक जैसे प्लेटफॉर्म्स को, और लोगों के जो राइट्स अंडर आर्टिकल 14, 19 एंड 21 उनको सेफगार्ड करेंगे। जो फंडामेंटल राइट्स है ना 14, 19 और 21, इसको सेफगार्ड करेंगे। ये बेसिकली बात किसकी कर रहे हैं? तो देखिए IT rules में अमेंडमेंट करके सरकार ने ग्रीवेंस एपेलेट कमेटी बनाई है। ग्रीवेंस एपेलेट कमेटी का काम क्या है? कल की डेट में मान लो फेसबुक पे कोई कंटेंट पड़ा, और आपको या मुझे प्रॉब्लम है उस कंटेंट से, तो जो फेसबुक का ग्रीवेंस रिड्रेसल ऑफिसर होगा, मैं उसके पास जाऊँगा और बोलूँगा कि साहब देखिए ये जो कंटेंट है ये गलत है, इसको आप हटा दो। और फेसबुक का ग्रीवेंस रिड्रेसल ऑफिसर उसके ऊपर एक्शन लेगा। अब वो एक्शन कितने टाइम फ्रेम में लेगा, कितने समय में लेगा, इसके बारे में कुछ नियम कानून नहीं थे। तो बेसिकली आईटी रूल्स के अंदर एक प्रॉपर टाइमलाइन रखी गई और फेसबुक ने जो भी डिसीजन लिया उस डिसीजन से अगर आप एग्रीव्ड हो तो उसके बाद आप ग्रीवेंस अपीलेट कमेटी के पास जा सकते हो, जो कि केंद्र की सरकार ने अमेंडेड आईटी रूल के अंदर बनाई है। सरकार साफ-साफ कह रही है कि इस ग्रीवेंस अपीलेट कमेटी से हम कंटेंट को मॉडरेट नहीं कर रहे हैं, हम लोगों के इश्यूज को सॉर्ट आउट करने की कोशिश कर रहे हैं। ये जो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स है ट्विटर और फेसबुक जैसे, ये अपनी डोमिनेंट मार्केट पोजीशन को अब्यूज करते हैं, कैजुअल तरीके से काम करते हैं। इनके प्लेटफॉर्म पे कंटेंट लोड हो गया, सिटीजन इनको अप्रोच कर रहा है कि इस कंटेंट को हटा रहे हो, ये कोई एक्शन ही नहीं ले रहे हैं। लाखों की तादाद में सिटीजन्स ने सरकार से रिपोर्ट किया है कि भाई ऑब्जेक्शनेबल कंटेंट लोड हो जाता है इन इंटरनेट प्लेटफॉर्म्स पे, इंटरनेट प्लेटफॉर्म सिटीजन्स की प्रॉब्लम्स को सुनते नहीं है, ग्रीवेंसेस को सुनते नहीं है। तो जो सिटीजन्स की कंप्लेंट रिजॉल्व नहीं होती थी उसको रिजॉल्व करने के लिए यहाँ पे ग्रीवेंस अपीलेट कमेटी बनाई गई। क्या होता था कि पहले सरकार का यह बोलना है कि पहले क्या होता था कि मान लो किसी को कोई ग्रीवेंस रिड्रेसल करना है तो फेसबुक या ट्विटर की ग्रीवेंस रिड्रेसल वाले सेक्शन में जाएगा और वहाँ पे अपनी ग्रीवेंस रिड्रेसल करेगा। उसको एक मैसेज मिल जाता था इन प्लेटफॉर्म से, thank you for sending your grievance, we will revert to you. अब ये रिवर्ट कब आएगा पता नहीं होता था, कभी-कभी प्रॉपर तरीके से रिवर्ट आता भी नहीं था। तो अब ये नए आईटी रूल्स के थ्रू एक डेफिनेट ऑब्लिगेशन लगाया गया है इन डिजिटल मीडिया इंटरमीडिएट्स के ऊपर। कभी-कभी क्या होता है कि ये जो ट्विटर और फेसबुक जैसे प्लेटफॉर्म में पता है क्या बोलते हैं, बोलते हैं भाई हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं तो थर्ड पार्टी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। कुछ बात तो इनकी सही है। अब फेसबुक के ऊपर कोई फेसबुक जनरेटेड कंटेंट नहीं है, फेसबुक के ऊपर मेरे जैसे आप जैसे लोगों ने अकाउंट बना रखे हैं। अब मान लो कोई मिस्चीवियस एलिमेंट आता है और वो फेसबुक के ऊपर कोई भड़काऊ भाषण लिख देता है या किसी धर्मगुरु के बारे में कुछ उल्टा सीधा लिख देता है, अब उस बात को लेके नाराजगी हो जाती है। अब ये बात बिल्कुल सही है कि फेसबुक के एम्प्लॉयज ने वो कंटेंट नहीं डाला, बट फेसबुक के प्लेटफॉर्म पे पड़ा है। तो फेसबुक और ट्विटर जैसे जो प्लेटफॉर्म है वो पहले बोलते थे कि भैया हमारे यहाँ तो थर्ड पार्टी जनरेटेड कंटेंट है, हम क्या करें, हम इसमें क्या कर सकते हैं, हमारे ऊपर कोई लीगल ऑब्लिगेशन नहीं है। लेकिन ये ग्रीवेंस अपीलेट कमेटी बना के सरकार ने एक लीगल ऑब्लिगेशन डाला है in particular digital media intermediaries के ऊपर। कोई भी यूजर अनलॉफुल कंटेंट को अपलोड ना कर पाए। जो इंटरमीडियरीज हैं they have to respect the rights guaranteed to user under the constitution. और ये बात बिल्कुल सही है कि फेसबुक ट्विटर पे इतना ट्रैफिक होता है कि वो रियल टाइम में चेक नहीं कर सकते, बट बट इन केस अगर इन प्लेटफॉर्म्स के पास रिक्वेस्ट जाती है या कंप्लेन जाती है तो इनको बहत्तर घंटे के अंदर एक्शन लेना है।
मतलब 14, 19 और 21 ये जो आर्टिकल्स हैं हमारे संविधान के, इसके अंदर इन डिजिटल मीडिया इंटरमीडियरीज को अकाउंटेबल बनाया जा रहा है। दो एस्पेक्ट्स को यहाँ पे रिजॉल्व किया जा रहा है, एक तो है सेफ्टी एंड ट्रस्ट और दूसरा है भाई अकाउंटेबिलिटी। समझ गए? तो इन एस्पेक्ट्स का यहाँ पे इन्फोर्समेंट हो रहा है। ये इन्फोर्समेंट पहले नहीं था, अब यहाँ पे इन चीजों का इन्फोर्समेंट हो रहा है। इन मिस इन्फॉर्मेशन फैलनी नहीं चाहिए। तो भैया अगर कोई गलत चीज अपलोड हुई है फेसबुक, ट्विटर, यूट्यूब जैसे प्लेटफॉर्म्स पे, अगर उसको रिपोर्ट किया जाता है बहत्तर घंटे के अंदर, तो ओवरऑल उस कंटेंट को टेक डाउन किया जाएगा। और इन केस अगर फेसबुक या ये ट्विटर, यूट्यूब जैसे ऑर्गेनाइजेशंस नहीं करते हैं तो उस केस में ग्रीवेंस अपीलेट कमेटी के पास रिपोर्ट जाएगी और ग्रीवेंस अपीलेट कमेटी को 30 दिन के अंदर अंदर यहाँ पे डिसीजन लेना है। तो मिनिस्टर साहब ये बोल रहे हैं कि सरकार के ऊपर ये गलत इल्जाम लगाया जा रहा है कि सरकार ग्रीवेंस अपीलेट कमेटी के थ्रू कंटेंट को मॉडरेट कर रही है। भाई हम कंटेंट को मॉडरेट नहीं कर रहे हैं, कंटेंट का मॉडरेशन यूजर कंप्लेंट के हिसाब से होगा। हम तो ओवरऑल एक अपीलेट अथॉरिटी की तरह यहाँ बैठे हैं कि मान लो यूजर ने फेसबुक के ऑफिसर के सामने कोई रिक्वेस्ट की, फेसबुक के ऑफिसर ने प्रॉपर तरीके से यहाँ पे एक्शन नहीं लिया, तो उस केस में उस यूजर के पास एक ऑप्शन रहे कि हाँ भाई वो ग्रीवेंस अपीलेट कमेटी के पास आएगा और ओवरऑल अपनी इंफॉर्मेशन या कंप्लेन दर्ज करेगा। और हम पेनाल्टी भी एक्सट्रीम केसेस में लगाएँगे, अगर बहुत ज्यादा रिस्पॉन्सिबल नजर आती है इंटरमीडियरी तो ही हम पेनाल्टी लगाएँगे, नहीं तो हम पेनाल्टी में इन्वॉल्व नहीं होंगे। तो ये जो ग्रीवेंस अपीलेट कमेटी बनाई गई है, they have been appointed और constituted by central government under the proposed amendments to the IT rules 2021। तो कहीं ना कहीं अगर जो ग्रीवेंस ऑफिसर है उस पर्टिकुलर इंटरमीडियरी का, उसने प्रॉपर एक्शन नहीं लिया है, तो उस केस में यूजर इस सोशल इंटरमीडिएरी के अगेंस्ट IT rules के अंदर बनी ग्रीवेंस अपीलेट कमेटी के पास आ सकता है। इस ग्रीवेंस अपीलेट कमेटी में चेयरपर्सन होगा और कुछ और मेंबर्स होंगे जिनको केंद्र की सरकार अपॉइंट करेगी। अगर ग्रीवेंस ऑफिसर ने कोई डिसीजन लिया किसी इंटरमीडिएरी के और उसके अगेंस्ट अपील करनी है तो 30 दिन के अंदर अपील आनी चाहिए। मतलब किसी यूजर ने फेसबुक के एक्शन के अगेंस्ट फेसबुक के ग्रीवेंस ऑफिसर को रिपोर्ट किया, फेसबुक का ग्रीवेंस ऑफिसर कोई डिसीजन लेता है तो डिसीजन लेने के डेट के 30 दिन के अंदर अंदर कंप्लेन आप फाइल कर सकते हो ग्रीवेंस अपीलेट कमेटी के पास, और ग्रीवेंस अपीलेट कमेटी कंप्लेन मिलने के 30 कैलेंडर डेज के अंदर उस कंप्लेन को वो करेगी, डिस्पोज ऑफ करेगी। समझ गए भाई? और अगर ग्रीवेंस अपीलेट कमेटी ने कोई डिसीजन दिया है तो उस डिसीजन को मानना पड़ेगा उस कंसर्न डिजिटल मीडिया इंटरमीडिएरी को। चलिए next news, GS paper three, security challenges in border areas. देखिए जे में 2021 से लेकर अब तक टेरर एक्टिविटीज बढ़ गई हैं। इंडिया ने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की काउंटर टेररिज्म कमेटी को यह इन्फॉर्म किया है कि जे के अंदर क्रॉस बॉर्डर टेरर एक्टिविटीज बढ़ गई हैं 2021 के एंड से लेकर अब तक। ये कौन से बेसिस पे बोला जा रहा है? देखिए फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की ग्रे लिस्ट पे 2018 से है पाकिस्तान।
अब अगर आप देखो तो मिड 2018 में 600 टेरर कैंप्स पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर की जमीन से ऑपरेट करते थे, लेकिन जब पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में डाला गया तो पाकिस्तान के ऊपर इंटरनेशनल प्रेशर आया। इस इंटरनेशनल प्रेशर के चलते पाकिस्तान ने अपने यहाँ पे टेरर कैंप्स को कम करना शुरू कर दिया। और मिड 2018 में जो 600 टेरर कैंप्स थे पाकिस्तान के अंदर, वो अगर आप देखो तो मिडिल ऑफ 2021 तक केवल 150 बचे। मतलब एफएटीएफ का जो ग्रे लिस्टिंग थी वो पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर इतनी हावी हो गई कि ओवरऑल 600 टेरर कैंप जो कि पीओके से पहले ऑपरेट कर रहे थे मिड 2018 में, वो केवल 150 बचे 2021 तक। लेकिन जैसे ही 2021 के एंड में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की कमेटी ने दिखाया कि ठीक है भाई पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से हटाया जा सकता है, तो आप देखोगे कि एंड ऑफ 2021 से लेके अब तक, मतलब अभी हम चल रहे हैं अक्टूबर 2022 में, अब तक अगर आप देखो तो बढ़ चुके हैं टेरर कैंप्स। जो 150 टेरर कैंप्स थे पीओके में मिड 2021 में, वो अब तक हो चुके हैं 225। मतलब जब तक एफएटीएफ की ग्रे लिस्टिंग वाले सैंक्शंस लगे थे पाकिस्तान के ऊपर, पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर प्रेशर था और उन्होंने ओवरऑल टेरर कैंप्स को कम किया, 600 से 150 किया, मतलब 75% का डिक्रीज देखने को मिला। लेकिन जैसे ही एंड 2021 में क्लियर हुआ पाकिस्तान को कि अब तो एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट से निकल आ जाएँगे, तो एंड 2021 से इनके टेरर कैंप्स फिर से बढ़ने शुरू हो गए। मतलब 150 से अब हो चुके हैं 225, मतलब 50% बढ़ चुके हैं। तो कहीं ना कहीं इंडिया ये बताने की कोशिश कर रहा है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की काउंटर टेररिज्म कमेटी को कि ये जो एफएटीएफ का प्रेशर है, this is actually very potent. अगर आप देखो तो रिलेटिव पीस देखने को मिला है 2018 से लेकर 2021-22 के टाइम पीरियड में। क्यों? क्योंकि प्रेशर था पाकिस्तान के ऊपर एफएटीएफ के सैंक्शंस का। कहीं ना कहीं जब यूएन डेजिग्नेशन या एफएटीएफ के सैंक्शंस लगे तो उसके बाद आप देखो बहुत सारे टेररिस्ट को अरेस्ट किया गया, कॉन्विक्ट किया गया। ओवरऑल ओपन टेररिस्ट रैलीज पहले कंडक्ट कराई जाती थी। देखिए यहाँ पे लश्कर तैयबा के चीफ जो हाफिज सैयद है, जो कि एक यूएन डेजिग्नेटेड टेररिस्ट, इसकी फोटोग्राफ यहाँ पे शेयर की गई है। तो ये ओपन रैलीज करवाता था। इन ओपन रैलीज में ओपन डिमांड होती थी डोनेशन की टेररिज्म एक्टिविटीज के लिए, ओपन रिक्रूटमेंट होता था। तो इस प्रकार की एक्टिविटीज को पाकिस्तान की सरकार ने बंद करवा दिया। क्योंकि इस प्रकार की एक्टिविटीज होती रहती तो पाकिस्तान ग्रे लिस्ट से निकलना तो दूर, ब्लैक लिस्ट हो जाता। तो ओवरऑल यहाँ पे जो सैफ रिजवी साहब है, इंडिया के additional secretary ministry of home affairs, वो ये बोल रहे हैं कि भाई पाकिस्तान के ऊपर जब एक्सटर्नल प्रेशर पड़ा, ठीक है ना, एफएटीएफ की ग्रे लिस्टिंग का प्रेशर पड़ा, तो ऑटोमेटिकली इनकी जो टेररिस्ट एक्टिविटीज थी वो कम हो गई, जो ओपन पब्लिक रैलीज के थ्रू ये टेररिज्म फैलाते थे वो कम हो गया। लेकिन 2021 के एंड में जब पाकिस्तान को क्लियर हुआ कि हाँ भाई ग्रे लिस्ट से बाहर निकल जाएँगे, तब से इनके टेरर कैंप्स फिर से बढ़ रहे हैं।
ठीक है, ग्रे लिस्ट पीरियड के दौरान nine India focused UN designated terrorist को पाकिस्तान के अंदर कन्विक्ट किया गया। इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट है जैश ए मोहम्मद का चीफ मसूद अजहर। इसके ओसामा बिन लादेन से भी लिंक थे, तालिबान से भी लिंक थे। इसको कन्विक्ट तो कर दिया गया बट अभी तक इसको अरेस्ट नहीं किया गया, बट ओपनली इसको टेररिस्ट एक्टिविटीज भी करने नहीं दिया जा रहा। अब चूँकि पाकिस्तान ग्रे लिस्ट से बाहर निकल गया है, टेरर कैंप्स तो इनके यहाँ पे बढ़ रहे हैं, ओपनली किस हद तक ये और टेररिज्म को सपोर्ट देंगे आगे आने वाले समय में पता चलेगा। नेक्स्ट जीएस पेपर थी प्रोग्रेसिव फार्मिंग टेक्निक्स। अब ये जो कलनमाक नाम का ट्रेडिशनल वैरायटी है पैडी की, चावल की, इसमें ब्लैक हस्क होता है, मतलब बाहर की जो कवरिंग है वो ब्लैक कलर की होती है, उसका फ्रेग्रेंस स्ट्रांग होता है, बड़ी अच्छी सी खुशबू आती है। अब श्रावस्ती जो जिला है उत्तर प्रदेश का, लॉर्ड बुद्धा उससे एसोसिएटेड थे, तो ऐसा बताया जाता है कि इस रीजन में इस पर्टिकुलर कलमनाक चावल की खेती बुद्ध जी ने शुरू करवाई थी इनलाइटनमेंट के बाद। ठीक है भाई, तेराई रीजन जो है नॉर्थ ईस्टर्न उत्तर प्रदेश का और नेपाल के 11 डिस्ट्रिक्ट्स में इस पर्टिकुलर कलनमाक चावल को उगाया जाता है। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है, इसकी यील्ड कम है। यील्ड मतलब प्रति हेक्टेयर पैदावार कम है किसकी, इस कलनमाक चावल की। क्यों? क्योंकि इसमें लॉजिंग का फिनोमिना पाया जाता है। लॉजिंग का फिनोमिना क्या होता है? देखिए, जब चावल का पौधा उगता है तो उसके टॉप पोर्शन में ग्रेन्स उगते हैं। अब जब वो ग्रेन्स भारी होते जाते हैं तो नीचे जो चावल का ये प्लांट खड़ा हुआ है, इसकी स्टेम स्ट्रांग होनी चाहिए ऊपर के भार को झेलने के लिए। अब ऊपर का ग्रेन स्ट्रांग है और अगर स्टेम कमजोर है तो पौधा नीचे गिर पड़ेगा, और अगर पौधा नीचे गिर पड़ा तो ऑब्वियस सी बात है वो खराब हो गया, वो एक प्रॉपर प्लांट में नहीं इवॉल्व कर पाया, उतना नुकसान हो गया। ठीक है ना। तो लॉजिंग एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें जो टॉप ऑफ द प्लांट है वो भारी हो जाता है ग्रेन फॉर्मेशन के चलते, जिसके चलते स्टेम कमजोर हो जाती है और प्लांट ग्राउंड पे गिर पड़ता है। ओवरऑल उसको फिर आप यूजेबल चावल में कन्वर्ट नहीं कर सकते। तो इस कंटेक्स्ट में इस लॉजिंग की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए साइंटिस्टों को यह समझ में आया कि जो प्लांट जरूरत से ज्यादा लंबा हो रहा था, अगर इस लंबाई को हम थोड़ा कम कर दें तो भार उतना नहीं होगा और स्टेम उसका भार झेल पाएगी। इसलिए दो डॉर्फ वैरायटीज डेवलप की गई कलनमाक राइस की। एक का नाम है पूसा नरेंद्र कलनमाक 1638 और एक का नाम है पूसा नरेंद्र कलनमाक 1652। फर्क क्या है दोनों में? फर्क समझिए। पहले जो कन्वेंशनल वैरायटी थी कलनमाक राइस की, वो पौधा 140 सेंटीमीटर की ऊंचाई तक उठता था, लेकिन अब जो ड्रॉफ्ट वैरायटीज है, डॉर्फ वैरायटीज है, वो पंचानवे से 100 मीटर की ऊंचाई तक उठेंगे। तो पहले जो पौधा 140 सेंटीमीटर तक उठ रहा था वो अब केवल 100 सेंटीमीटर तक उठेगा। तो 140 सेंटीमीटर में ऊपर ग्रेन का वजन ग्रेविटी की वजह से बाहर ज्यादा है, स्टेम कमजोर, पौधा गिर पड़ेगा। लेकिन पंचानवे से 100 सेंटीमीटर की जो हाइट है उसमें ऊपर के भार को पौधा झेल लेगा।
तो ड्वार्फ वैरायटी बना के एक्चुअली में इस पर्टिकुलर कलनमक राइस की जो एफिशिएंसी है इसको यहाँ पे बढ़ाया जा रहा है, ठीक है ना भाई, ये है। और ओवरऑल आप बोलोगे कि भाई ये पूसा नरेंद्र कलनमाक कैसे नाम पड़ा, क्या ये इसका नरेंद्र मोदी जी से कोई लेना देना है? जी नहीं। इंडियन एग्रीकल्चरल रिसर्च इंस्टीट्यूट ने ये नाम इसको इसलिए दिया है क्योंकि ओवरऑल कलनमाक राइस की जो दो वैरायटीज हैं इनको बनाने में Acharya Narendra Dev university of agriculture and technology है जो अयोध्या में, उसका एक बहुत बड़ा रोल है। तो Acharya Narendra Dev university of agriculture and technology का एक बड़ा रोल है इस कलनमाक की वैरायटी के बनने में, इसलिए इन दो वैरायटीज को नाम दिया गया है पूसा नरेंद्र कलनमाक 1638 एंड पूसा नरेंद्र कलनमाक 1652। ठीक है भाई, अगर आप देखो तो जो पुरानी ट्रेडिशनल वैरायटी थी ना, इसकी जो यील्ड है वो यील्ड बहुत कम हुआ करती थी। ओके, अब ये यील्ड कहीं ना कहीं यहाँ पे बढ़ जाएगी ऐसा बताया जा रहा है। देखिए ट्रेडिशनल कलनमाक राइस को ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग मिला हुआ है और इस ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग में साफ-साफ लिखा हुआ है कि लॉर्ड बुद्ध ने श्रावस्ती में रहने वाले फार्मर्स को कलनमाक पैडी गिफ्ट किया था। तो कुछ एक पर्टिकुलर इलाके में ही ये कलनमाक राइस उगाया जा सकता है और वहीं पे आप कह लो बेचा जाता है। पहले जो कन्वेंशनल था उसकी जो यील्ड थी वो ढाई टन पर हेक्टेयर थी, अब वो शायद थोड़ी बढ़ जाएगी। अभी के लिए देखो तो इस पर्टिकुलर इलाके के 75% फार्मर्स कलनमाक उगाते थे, लेकिन कम यील्ड के चलते बहुत सारे फार्मर्स ने कलनमाक को उगाना कम कर दिया। अब नई डॉर्फ वैरायटीज के साथ कलनमाक की खेती फिर से बढ़ जाएगी, ऐसा एक्सपेक्टेड है। उत्तर प्रदेश के 1 लाख हेक्टेयर्स में ये कलनमाक राइस उगाया जाता है। ठीक है भाई, इस पर्टिकुलर कलनमाक राइस की यील्ड और कुकिंग क्वालिटी काफी अच्छी है। इसकी गुड टॉलरेंस है टुवर्ड्स डिजीजेस, इसमें जिंक और आयरन का कंटेंट भी पाया जाता है। देखिए, और इसके ग्लाइसेमिक इंडेक्स को भी चेक किया जा रहा है। देखिए क्या है, ग्लाइसेमिक इंडेक्स एक रेटिंग सिस्टम होता है खाने के लिए, मतलब वो खाना जिसके अंदर कार्बोहाइड्रेट्स है उसके रेसिंग रेटिंग सिस्टम को आप ग्लाइसेमिक इंडेक्स बोलते हो। बेसिकली ग्लाइसेमिक इंडेक्स ये बताता है कि जब आप कोई एक पर्टिकुलर खाना खाओगे, वो खाना आपके बॉडी के अंदर खून के लेवल में शुगर को, ग्लूकोज लेवल को किस हद तक इंपैक्ट करेगा, ये पता चलता है उस पर्टिकुलर खाने के ग्लाइसेमिक इंडेक्स। तो अगर किसी खाने का ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम है तो वो खाना डायबिटिक पेशेंट्स को भी दिया जा सकता है। अब ये कलनमाक राइस की नई वैरायटीज डायबिटिक इंडेक्स को दी जा सकती हैं, नहीं दी जा सकती हैं, इसके लिए सैंपल्स फॉरवर्ड किए गए हैं national institute of nutrition Hyderabad को। तो ओवरऑल नए वैरायटीज का ग्लाइसेमिक इंडेक्स क्या होगा ये भी सैंपल की टेस्टिंग के बाद पता चलेगा। Let's see क्या निकल के आता है। फिर अगली न्यूज है GS paper 3 progressive farming techniques. Curcumin compound की ability for tackling the disease of mastitis in cattle.
देखिए क्या है, Transdisciplinary University of Health Sciences and Technology Bengaluru ने यहाँ पे एक स्टडी की और इस स्टडी में पता करने की कोशिश की गई है कि कैसे कैटल के अंदर इम्यूनिटी पैदा की जा सकती है against infectious diseases like mastitis. Mastitis एक प्रकार का डिजीज है डेयरी कैटल का, एक प्रकार का इन्फेक्शियस डिजीज है जो कि काऊ के मेमोरी ग्लैंड में इन्फ्लेमेटरी रिएक्शन कर सकता है। तो काऊ का जो मेमोरी ग्लैंड होता है ना, ममारी ग्लैंड के अंदर इन्फ्लेमेटरी रिएक्शन हो जाता है इस पर्टिकुलर मास्टिटिस डिजीज से। तो इस पर्टिकुलर डिजीज को क्योर करने के लिए यहाँ पे कैटल की इम्यूनिटी को कैसे बढ़ाया जाए, ये सब चेक किया जा रहा है। और ये जो transdisciplinary university of health sciences है, इसने ये पता किया है कि अगर करक्यूमिन को एक एक्टिव इंग्रेडिएंट की तरह इस्तेमाल करके एक फाइटोकेमिकल कंपाउंड को यूज किया जाए तो इम्यूनोमॉड्यूलेशन एबिलिटी कैटल्स की बदली जा सकती है। तो करक्यूमिन को यहाँ पे एक आप कह लीजिए एक एक्टिव इंग्रेडिएंट की तरह इस्तेमाल किया जाएगा करक्यूरियम को। इस करक्यूमियम से एक फाइटोकेमिकल कंपाउंड बनाया जाएगा और उस फाइटोकेमिकल कंपाउंड से जो इम्यूनोमॉड्यूलेशन एबिलिटी है कैटल की, काउ की, वो बढ़ जाएगी और उससे कहीं ना कहीं हम मास्टिटिस की बीमारी को कम कर सकते हैं। एक्चुअली में स्टडी कंडक्ट की गई थी थ्रिसुर डिस्ट्रिक्ट केरला में as a part of academia industry interface. अगर देखा जाए तो मास्टिटिस की वजह से सालाना इकोनॉमिक लॉस हो रहा है तेरह हजार करोड़ रुपए का। और मास्टिटिस से रिलेटेड हमारे पास कोई वैक्सीनेशन अभी के लिए अवेलेबल है नहीं। ओके, तो ये जो नया नेचुरल प्रोडक्ट बनाया जा रहा है पर्टिकुलरली करक्यूमिन को इस्तेमाल करके, इससे ओवरऑल एक काउ या कैटल के अंदर कॉम्प्लीमेंट्री प्रोटीन बढ़ाया जा सकता है, इंटरफेरॉन बढ़ाया जा सकता है, इम्यूनोग्लोबुलिन बढ़ाया जा सकता है, लिम्फोसाइट्स मोनोसाइट्स बढ़ सकते हैं। तो इससे क्या है कि कैटल की खुद की इम्यूनिटी इतनी बढ़ जाएगी कि ये जो ओवरऑल मास्टिसिस नाम की जो बीमारी है उससे वो कैटल का इम्यून सिस्टम खुद लड़ लेगा, ऐसा बताया जा रहा है। वैसे तो देखा जाए तो कैटल के अंदर इन्फेक्शन को क्योर करने के लिए बहुत सारे एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल किया गया। अब आपको पता है कि इंडिया के अंदर एंटीबायोटिक्स का बहुत अनसाइंटिफिक तरीके से इस्तेमाल किया जाता है, चाहे वो ह्यूमन पर्पसेस के लिए हो, चाहे वो वेटनरी पर्पसेस के लिए हो, चाहे इंसान के लिए हो, चाहे जानवर के लिए हो। तो जानवरों में भी मास्टिटिस को ट्रीट करने के लिए बेधड़क एंटीबायोटिक्स इस्तेमाल किए गए। उसके चलते इंटर स्पेशीज और इंटरजेनस ट्रांसफर हुआ है एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस का। एक कैटल के अंदर अगर कोई एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस आया, वो दूसरे कैटल में भी ट्रांसफर हो गया, क्योंकि क्रॉस ब्रीडिंग बहुत है ना इंडिया के अंदर, ठीक है ना। अलग अलग आप कह लो काउस की मेटिंग करा के इंटरब्रीड करके ओवरऑल एक नया काफ बनाया जाता है जो कि बाद में काऊ बन के दूध देता है। तो चूँकि हमने बेधड़क इरेशनल इस्तेमाल किया एंटीबायोटिक्स का, उसके चलते एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस आ गया मान लो किसी एक कैटल में, और इंटरब्रीडिंग के चलते वो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस आज की डेट में इंडिया की ज्यादातर कैटल्स के अंदर पाया जाता है।
तो अब एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस बढ़ गया है, उसके साथ साथ मास्टिसिस की बीमारी के साथ टैकल करना है। तो ये टैकल करने के लिए करक्यूपिन से एक नेचुरल कंपाउंड बनाया गया। इसको आप कह सकते हो एक प्रकार की एथनो वेटनरी प्रैक्टिस है बेस्ड ऑन आयुर्वेदा। मतलब यहाँ पे जानवरों की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आयुर्वेदा के कंसेप्ट्स को इस्तेमाल किया जा रहा है। क्योंकि ये जो करक्यूमिन से जो नेचुरल कंपाउंड बनाया जा रहा है वो आयुर्वेदा के सिद्धांतों को फॉलो करते हुए बनाया जा रहा है। सिंथेटिक और केमिकल एंटीबायोटिक्स की बजाय करक्यूमिन जैसे नेचुरल प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करके यहाँ पे एक दवाई बनाई जा रही है। इसको आप कह सकते हो एथनो वेटनरी मेडिसिन, ठीक है, जहाँ पे फोक स्किल्स, पुरानी जो बिलीफ है, पुराने जो स्किल्स हैं, नॉलेज प्रैक्टिसेस हैं, उसके बेसिस पे दवाई बनाई जा रही है एनिमल हेल्थ को क्योर करने के लिए, ठीक है। तो ये जो करक्यूमिन से कंपाउंड बनाया जा रहा है ये मास्टिसिस को कंट्रोल कर सकता है as a prophylactic measure. Prophylactic measure मतलब डिजीज को कंट्रोल करने वाली चीज को आप प्रोफाइलैक्टिक बोलते हो। इसमें दो स्टेजेस हैं, pre partum stage, postpartum stage. मतलब पैदा होने से पहले की स्टेज में दवाई देना और कैटल में जो बच्चा पैदा हो रहा, बछड़ा पैदा हो रहा, उसके पैदा होने के बाद क्या दवाई देना है, इन दोनों ही प्रैक्टिसेस और मैनेजमेंट को कंसोलिडेट किया गया है, बेस्ट ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स को आइडेंटिफाई किया गया है। और ऐसा बताया जा रहा है कि इन दवाइयों से मास्टिसिस तो आप क्लियर कर ही सकते हो, उसके साथ साथ मिल्क प्रोडक्शन भी 10% से बढ़ जाएगा। केरला जैसे राज्यों में इस प्रकार के ट्रीटमेंट्स ज्यादा खासा कर इंपॉर्टेंट है, रीजन बीइंग कि केरला में 96% जो कैटल्स हैं वो क्रॉस ब्रीड है और क्रॉस ब्रीड कैटल्स के अंदर एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस ज्यादा होता है। फिर भाई इस पर्टिकुलर आर्टिकल में GS paper three security challenge in border area से रिलेटेड न्यूज है। भाई अपने साइड पे, अपने साइड मतलब अक्साई चीन जो हमारा था, जो कि उन्नीस सौ बासठ की जंग में पूरी तरीके से ऑफिशियली हमारे पास से चला गया, वहाँ पे चाइना रोड्स को अपग्रेड कर रहा है, ओवरऑल बहुत सारा इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहा है। जैसे कि अगर आप देखो तो southern bank of Pangong Tso के अपोजिट जो मोल्दो गैरिसन है, वहाँ पे अल्टरनेटिव अप्रोचेस, जैसे फॉर एग्जांपल पहाड़ी इलाकों में किसी पर्टिकुलर इलाके तक पहुँचने के लिए मान लो कोई एक रास्ता है, अब इस रास्ते को अगर ब्लॉक कर दे अपोजिशन तो इसके ऊपर से कंट्रोल जा सकता है। तो इस पर्टिकुलर इलाके के ऊपर कब्जा करने के लिए अल्टरनेटिव अप्रोचेस यहाँ पे चाइना बना रहा है, समझ गए। तो बेसिकली चाइना पैंगोंग त्सो के अगेंस्ट जो उनका मोल्दो गैरिसन है उसको सेफगार्ड करने के लिए अल्टरनेटिव अप्रोचेस बनाना ये कर रहे हैं। फिर लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के अपोजिट बहुत सारे और टेंट्स और शेल्टर बना रहा है चाइना अपने सोल्जर्स को वहाँ पे रखने के लिए। अगर आप देखो तो जो हॉट स्प्रिंग मोबदा ला रोड बनाई गई है ईस्टर्न लद्दाख के अपोजिट, उसकी विड्थ पहले 5 मीटर हुआ करती थी। जब मई 2020 में स्टैंड ऑफ शुरू हुआ था इंडिया चाइना का, इस विड्थ को बढ़ा के 13 मीटर कर दिया गया। फिर हॉट स्प्रिंग्स मोबदा ला को कनेक्ट करने के लिए चाइना के इंटीरियर से 1 किलोमीटर की एक और एक्स्ट्रा रोड बनाई गई है। ये road patrolling point 70 Gogra hot springs के 14 किलोमीटर ईस्ट में है। तो ये एक नया अल्टरनेटिव अप्रोच रूट है। अब आप बोलोगे इंडिया को ये सब कैसे पता चल रहा है, तो यहीं पे ड्रोन्स इफेक्टिव है। इंडिया ने बहुत सारे सर्विलांस ड्रोन्स को डिप्लॉय कर रखा है near the line of actual control, और ये ड्रोन्स रियल टाइम में इंडिया को मॉनिटरिंग देते रहते हैं। प्लस इंडिया को चाइना से बहुत सारे सैटेलाइट इनपुट्स आते हैं जिसके बेसिस पे पता चलता रहता है इंडिया को कि चाइना अपने साइड पे एक्चुअली में कर क्या रहा है। फिर अगर आप देखो तो इंडिया और चाइना ने डिसएंगेजमेंट अनाउंस किया था from patrolling point 15 Gogra hot springs, लेकिन अभी भी बहुत से आप देखो तो इश्यूज बाकी। एक तो मैं आपको ये बता दूँ कि जब अगस्त 2020 में south bank of Pangong Tso की हाइट्स पे इंडियन आर्मी ने टैंक और ट्रूप्स डिप्लॉय कर दिए थे, तो ये जो स्पांगूर गैप नाम का इलाका था चाइना का, ये बहुत हद तक आप कह लो कॉम्प्रोमाइज हो गया था। अगर ये यहाँ पे ये देखो तो ये जो स्पांगूर तोसो है ये चाइना के कंट्रोल के अंदर है। अब इस पर्टिकुलर इलाके का डायरेक्ट व्यू इंडिया को मिल गया था इन पोस्टों के थ्रू, समझ गए। तो ओवरऑल यहां से या यहां से जहां से भी चाइना की ओवरऑल अप्रोच है टुवर्ड्स इस दिस पर्टिकुलर रीजन, उसको इंडिया टारगेट कर सकता था इन हाइट्स पर बैठ के। लेकिन अब बहुत सारे अल्टरनेटिव अप्रोचेस चाइना यहां पे बना रहा है इस पर्टिकुलर इलाके के ऊपर अपना कंट्रोल रखने के लिए। अब देखिए बहुत ज्यादा डिटेल में इसमें नहीं घुसेंगे क्योंकि ग्राउंड लेवल पे जो कुछ भी चीजें हो रही है, एक तो रेलेवेंट नहीं उतनी, हाँ जो मिलिट्री इंथुजियास्ट है वो उसको पढ़ना चाहते हैं, बट एक्चुअली में मैप्स और डिटेल्ड आप कह लो पिक्टोग्राफिकल रिप्रेजेंटेटिव्स इस इलाके के अवेलेबल है नहीं। बहुत टॉप प्रायोरिटी और टॉप सीक्रेट बेसिस पे यहाँ पे काम होता है। फिर ये जो र्यूडॉक का इलाका है चाइना में, वहां पे कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी हो रही है, नए टन्स और मटेरियल लाए गए हैं कंटेनराइज्ड एकोमोडेशन को बनाने के लिए दोमार में। फिर आप देखोगे ईस्टर्न लद्दाख के अपोजिट में जो पीएलए कैंप है जो कि एलएसी से 60 किलोमीटर दूर है, वहां पे 80 से 90 टेंट और शेड और लगा दिए गए इन एडिशन टू 150 टेंट्स जो कि पहले से लगे हुए थे। तो ये सब ओवरऑल है यहाँ पे पीएलए चाइना की आर्मी अपने साइड पे अक्साई चिन के ऊपर अपने होल्ड को कंसोलिडेट करने के लिए बड़े स्केल पे मेजर इंफ्रास्ट्रक्चर को बना रही है। ठीक है, अब ऐसा नहीं है कि इंडिया अपने साइड पे ज्यादा कुछ नहीं कर रहा है, इंडिया भी कर रहा है, इंडिया भी इंफ्रास्ट्रक्चर को ऑपरेट कर रहा है। सीरीज ऑफ प्रोजेक्ट्स हमने चला रखे हैं पिछले दो सालों में, जैसे कि डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह साहब ने 120 मीटर लॉन्ग क्लास 70 ब्रिज बनाया श्योक नदी पे, ताकि दौलत बेग ओल्डी और श्योक नदी के बीच की जो कनेक्टिविटी है वो बनी रहे 14,000 फीट की ऊंचाई पे। ओवरऑल जो भी हमारी गलवान वैली में पोस्ट्स हैं वहां तक टैंक्स और हैवी आर्टिलरी बड़े आराम से पहुंच सके, इसके लिए भी हम बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स को बना रहे हैं। ईस्टर्न लद्दाख में एडवांस्ड लैंडिंग ग्राउंड बनाया गया है न्योमा में, जो कि आप कह लो ओवरऑल बहुत हद तक फाइटर्स को भी you know install कर सकता है, अकोमोडेट कर सकता है। दो इलाके हैं, एक देमचोक का इलाका और एक देपसांग का इलाका, जो अभी तक रिजॉल्व नहीं हुए।
इंडिया चाइना से बोल रहा है कि स्टेटस को एंटे को रिस्टोर करो, जो अप्रैल 2020 में था। चाइना बोल रहा है कि स्टेटस को एंटे हम रिस्टोर नहीं कर सकते, क्योंकि ये स्टेटस को एंटे इंडियन आर्मी ने इलीगली चाइना की टेरिटरी में घुस के बनाया था, तो हमने आपके इलीगल इंक्रोचमेंट्स को हटा दिया, अब हम और पीछे नहीं हटेंगे। देमचौक देपसांग के ऊपर हम ज्यादा बातचीत नहीं करेंगे, ये चाइना क्लियरली बोल चुका है। देमचौक और देपसांग ये दो चाइना के हिसाब से लीगेसी इशू हैं, जो कि 2020 के स्टैंड ऑफ के पहले से चल रहे हैं। तो चाइना के हिसाब से बाकी सारे इशू सॉल्व हो चुके हैं। Depsang, Demchok and Depsang is separate. India के लिए देपसांग प्लेस और देमचौक दोनों ही स्ट्रेटेजिकली बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देपसांग इलाके में जो चाइना का इंक्रोचमेंट हुआ है, उससे जो दौलत बेग ओल्डी की जो एयर स्प्रिट है वो कहीं ना कहीं खतरे में आ सकती है। इनफैक्ट अगर आप देखो तो देपसांग के ऊपर कब्जा करके काराकोरम पास के पास जो सल्तोरो रिज है और सियाचिन ग्लेशियर है, इसके बहुत पास आ चुका है चाइना। ठीक है, तो ये ओवरऑल चीजें हैं दोस्तों। यहाँ पे अब रेजोल्यूशन होगा नहीं होगा, इसके चांसेस तो देखिए थोड़े कम ही लग रहे हैं। अब आगे देखते हैं क्या होता है, इंडियन गवर्नमेंट किस हद तक चाइना के ऊपर प्रेशर करवा के चीजें कर सकती है, वो तो आगे आने वाले समय में पता चलेगा। फिर नेक्स्ट है effects of neural precursor cells abnormal migration. देखिए जिन पेशेंट्स को बाइपोलर डिसऑर्डर है और जिनको बाइपोलर डिसऑर्डर नहीं है, उनकी ब्रेन के न्यूरल सेल्स को यहां पे मॉनिटर किया गया और यह पाया गया कि जो बाइपोलर डिसऑर्डर वाली न्यूरल सेल्स हैं उनके जो माइग्रेट करने का तरीका है ना वो अलग है। देखिए ब्रेन डेवलपमेंट कैसे होता है, जब बच्चा मां की कोख में होता है तब ब्रेन का डेवलपमेंट शुरू होता है। एक single layer of cells roll करके एक ट्यूब बनाती हैं जिसको आप बोलते हो न्यूरल ट्यूब, और न्यूरल ट्यूब के एक साइड पे ब्रेन का डेवलपमेंट शुरू होता है। अब ओवरऑल जिन बच्चों के अंदर बाइपोलर डिसऑर्डर आता है उनकी जो न्यूरल सेल्स है ना, उनके जो माइग्रेशन का तरीका होता है ना, वो तरीका अलग हो जाता है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, the key result of the work is that the neural precursor cells derived from stem cells from people with bipolar disorder showed a difference in the way they migrated as compared to neural precursors derived from cells of people without bipolar disorder. जिन लोग को बाइपोलर डिसऑर्डर नहीं है उनके स्टेम सेल्स से जो न्यूरल सेल्स निकल रही हैं उनके माइग्रेट करने का तरीका उन लोगों से अलग है जिनको बाइपोलर डिसऑर्डर है। बाइपोलर डिसऑर्डर में क्या होता है, एक डिसेबलिंग इलनेस होती है जिसमें पर्सन का मूड, एनर्जी, एक्टिविटी लेवल्स और दिन में डेली एक्टिविटीज को करने की जो काबिलियत होती है वो काफी हद तक कॉम्प्रोमाइज हो जाती है। और बहुत हद तक ये बीमारी जेनेटिक होती है, न्यूरो डेवलपमेंटल ओरिजिन होता है। तो जेनेटिक है, न्यूरो डेवलपमेंटल ओरिजिन है, तो बर्थ के समय पे इसके इंपैक्ट होंगे और बर्थ के समय के ही इंपैक्ट को यहाँ पे एनालाइज किया जा रहा है। यह देखा जा रहा है कि बाइपोलर डिसऑर्डर में जिस प्रकार के न्यूरल सेल्स का मूवमेंट होता है वो काफी अलग है नॉर्मल लोगों के सेल्स के मूवमेंट से।
ठीक है। जिनको बाइपोलर डिसऑर्डर है उनका छोटा ब्रेन साइज होता है, reduce cortical grey and white matter, decrease number of interneurons होते हैं इन द सेरिब्रल कॉर्टेक्स और हिप्पोकैम्पस रीजन। और इन सब की वजह कहीं ना कहीं यह बताई जा रही है कि movement of neural cells impacted होती है। तो अगर इस मूवमेंट ऑफ न्यूरल सेल्स को बर्थ के समय पे हम थोड़ा मोल्ड कर सकें, थोड़ा चेंज कर सकें, अल्टरनेट कर सकें, तो कहीं ना कहीं बाइपोलर डिसऑर्डर्स की प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है। और ऑलरेडी इस टेक्नोलॉजी को उन लोगों को सुधारने के लिए भी लगाया जा सकता है जो अभी के लिए बाइपोलर डिसऑर्डर से सफर कर रहे हैं। अब इस, इस पर्टिकुलर स्टडी को और ग्राउंड लेवल पे इसको एग्जीक्यूट और इंप्लीमेंट करने में काफी लंबा समय लगने वाला है। फिर next, a new target found to combat A M R, anti microbial resistance salmonella, neutralising multi drug resistance salmonella. Salmonella क्या है? तो आप कह सकते हो एक एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट माइक्रोब है ये। मतलब ये जो सल्मोनेला नाम का माइक्रोब अगर आपके शरीर के अंदर है तो जो भी आप एंटीबायोटिक्स खाते हैं वो आपको इंपैक्ट नहीं करेगी, इस पर्टिकुलर वायरस को मार नहीं पाएँगे, बैक्टीरिया को मार नहीं पाएँगी। तो अब देखिए ये जो बैक्टीरिया है ए एम आर सल्मोनेला, ये क्या है? कंटिन्यूसली अडाप्ट करता रहता है। आपके शरीर के अंदर जो भी बैक्टीरियाज हैं, एंटीबायोटिक आएँगे उनसे लड़ेंगे, वो बैक्टीरिया के पास लड़ने की एबिलिटी आ जाती है। एक समय के बाद वो एंटीबायोटिक उस पर्टिकुलर बैक्टीरिया के ऊपर इफेक्ट नहीं करता है। क्यों नहीं इफेक्ट करता है? क्योंकि इन बैक्टीरियाज के ऊपर एक आउटर मेम्ब्रेन आ जाती है और ये जो पर्टिकुलर आउटर मेम्ब्रेन होती है इन बैक्टीरिया के ऊपर, वो इनको एंटीबायोटिक से बचाती है। इस पर्टिकुलर मेम्ब्रेन को आप आउटर मेम्ब्रेन प्रोटीन ए भी बोलते हैं, ओ एम पी ए भी बोलते हैं। तो सल्मोनेला और, और बहुत से जो माइक्रोब्स हैं उसके ऊपर ये जो प्रोटीन की एक लेयर आ जाती है जिसको आप बोलते हो आउटर मेम्ब्रेन प्रोटीन ए, ये पर्टिकुलर लेयर इस पर्टिकुलर बैक्टीरिया को एंटीबायोटिक से बचाती है। तो अगर इस particular protein layer O M P A को हटा दिया जाए तो उस पर्टिकुलर बैक्टीरिया को एंटी सॉरी ये एंटीबायोटिक से कोई नहीं बचा सकता। अभी के लिए एंटीबायोटिक से इस पर्टिकुलर बैक्टीरिया को ओ एम पी ए प्रोटीन की लेयर बचा लेती है, जिसको आप बोलते हो आउटर मेम्ब्रेन प्रोटीन ए। तो अगर इस outer membrane protein A layer को हटा दिया जाए बैक्टीरिया के ऊपर से, तो एंटीबायोटिक बैक्टीरिया को मार देगा। और इसके लिए देखो यहाँ पे रिसेंटली ओवरऑल एक एक्सपेरिमेंट भी किया गया। सेफ्टाजिडिम को mice infected with OMPA salmonella bacteria से ट्रीट किया गया। क्या है कि भाई देखिए, सल्मोनेला बैक्टीरिया जिसके ऊपर ओएमपीए की लेयर है, अभी ओएमपीए की लेयर हटा दी और फिर उस पर्टिकुलर माइक्रोब को किसी एक चूहे में डाला गया और फिर उसके ऊपर एंटीबायोटिक डाली गई सेफ्टाजिडिमाइन, तो एंटीबायोटिक ने उस पर्टिकुलर बैक्टीरियल इंफेक्शन को मार दिया।
तो ये चूहे पे रिसर्च हुई है। तो भाई हमारी बॉडी के अंदर ये जो पर्टिकुलर सल्मोनेला नाम का माइक्रोब पाया जाता है, इसके ऊपर OMPA की जो लेयर है, अगर उस प्रोटीन लेयर को मार दिया जाए तो भाई वो माइक्रोब बच नहीं पाएगा। अब वो कैसे मारा जाएगा उसकी रिसर्च अभी के लिए चल रही है। अभी के लिए पता चला है कि ये जो सल्मोनेला नाम का माइक्रोब है, इसके ऊपर एक OMPA layer आ जाती है, आउटर मेम्ब्रेन प्रोटीन ए की लेयर आ जाती है, और वो लेयर उसको एंटीबायोटिक से प्रोटेक्ट करती है। अगर हम उस लेयर को हटा दें बैक्टीरिया बच नहीं पाएगा। ठीक है, फिर बनाना की यहाँ पे तारीफ की जा रही है। बनाना एक हाईली न्यूट्रिशियस फूड है। जी मीनाक्षी जो कि साइंस राइटर है, बीबीसी में लिखती हैं, इन्होंने बोला कि भाई बनाना ट्री को लॉर्ड बृहस्पति जुपिटर से कंपेयर किया जाता है for its fertility and bounty. Banana को बहुत सी जगहों पे सेक्रेड माना जाता है। इनफैक्ट डॉक्टर के टी आचार्य की किताब अगर आप देखो, इंडियन फूड और हिस्टोरिकल कंपेनियन, उसमें बनाना का मेंशन बुद्धिस्ट लिटरेचर में भी पाया गया। ऐसा बताया गया है कि बनाना साउथ इंडिया में आए थे from New Guinea island through sea route, और उसके बाद देखो तो बनाना इंडिया में भी प्रोलिफरेट करने लगे। मतलब बनाना का एक्चुअल उदय न्यू गिनी से बताया गया। न्यू गिनी में पहली बार बनानास को डोमेस्टिकेट किया गया था, बाद में दुनिया भर में बनानास फैल गए। आज की डेट में इंडिया में हैदराबाद से लेकर नागरकोइल में बनाना की 12 से 15 वैरायटीज पाई जाती हैं, और ज्यादातर बनानास हॉट और ह्यूमिड वेस्टर्न घाट्स में उगते हैं। वैसे तो देखा जाए तो peninsular southern coastal region Gujarat, Maharashtra, Karnataka, Kerala, Tamil Nadu, Telangana, Andhra Pradesh, Orissa, Bengal, फिर आसाम, अरुणाचल प्रदेश, हर जगह पे बनाना उगते हैं। सेंट्रल और नॉर्दर्न रीजन मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब में भी बनाना उगते हैं, बट थोड़े कम उगते हैं, बहुत ज़्यादा वैरायटी में नहीं उगते, बट उगते हैं वहाँ पे भी। आए कहाँ से थे? न्यू गिनी से थे। तो बनाना एक हाईली न्यूट्रिशियस फूड है। अगर आप देखो तो इंडिया 29 मिलियन टन बनाना पैदा करता है, दुनिया का सबसे बड़ा बनाना प्रोड्यूसर इंडिया है। दूसरे नंबर पर आता है चाइना, जो कि बहुत पीछे है, 11 million ton. Okay, food and agriculture organisation का बोलना है कि दुनिया में 135 ऐसी कंट्रीज है जो बनाना उगाती हैं। साउथ ईस्टर्न एशियन कंट्रीज में 300 अलग अलग वैरायटी ऑफ बनाना उगाए जाते हैं, और कुछ तो प्लांट्स उनके बड़े ब्यूटीफुल से नजर आते हैं। अगर न्यूट्रिटिव वैल्यू की बात की जाए तो जो बुक है nutritive value of Indian foods, इस बुक को रिलीज किया Indian council of medical research में। इस बुक में लिखा हुआ है कि एक बनाना में इंडिया में 10 से 20 मिलीग्राम कैल्शियम होता है, 36 मिलीग्राम सोडियम होता है, 34 मिलीग्राम मैग्नीशियम होता है, 30 से 50 मिलीग्राम फास्फोरस होता है। तो हर 100 ग्राम में इतने इतने milligram sodium, calcium, magnesium, phosphorus पाया जा रहा है। मतलब बनाना बहुत ज्यादा न्यूट्रिशियस हो गया। तो एक ऐसा फ्रूट जो कि सस्ता भी है, न्यूट्रिशियस भी है। ओके, फिर नेक्स्ट भाई तीन छोटी छोटी न्यूज है। Hardy bacteria can survive on Mars for 280 million years. Researchers ने पता किया है कि मार्शियन हॉस्टाइल एनवायरनमेंट में कुछ ऐसे हार्डी बैक्टीरियाज हैं जो मिलियंस ऑफ ईयर्स तक सर्वाइव कर सकते हैं। मतलब 280 मिलियंस तक इन बैक्टीरियाज ने मार्शियन सरफेस पे सर्वाइव किया है। ओके, कोल्ड हो कंडीशन हो चाहे रेडियो एक्टिव कंडीशन हो मार्स पे, कहीं ना कहीं इन पर्टिकुलर बैक्टीरियाज ने 280 मिलियंस तक मार्स की सरफेस के नीचे सर्वाइव किया। इन बैक्टीरियाज का नाम था डेनोकोकस रेडियोडिरांस माइक्रोब। ये मार्स की सरफेस के नीचे 280 मिलियन ईयर्स, मतलब 28 करोड़ साल, 28 करोड़ आप कह लो साल तक ये सर्वाइव कर सकते हैं। फिर अगला, bird flu outbreaks in Europe leave a trail of destruction. क्या भाई बर्ड फ्लू बहुत तेजी से फैल रहा है यूरोप और नॉर्थ अमेरिका में, और इतनी तेजी से फैल रहा है, इतनी तेजी से कभी पास्ट में फैलता देखा नहीं गया। पहले क्या होता था कि जब भी बर्ड फ्लू वगैरह फैलता था तो जो डोमेस्टिक बर्ड्स थी जिसमें बर्ड फ्लू फैला था उनको मार दिया जाता था, उनको कल कर दिया जाता था, बड़ी तादाद में इन बर्ड्स को, चिकन्स को मार दिया जाता था, तो दफना दिया जाता था। अब 2000 के बाद से जो ट्रांसमिशन है वो बहुत तेजी से बढ़ रहा है। ये ट्रांसमिशन केवल डोमेस्टिक बर्ड्स में नहीं, वाइल्ड बर्ड्स में भी देखने को मिल रहा है। और ये बर्ड स्पेशीज दूसरी बर्ड स्पेशीज को भी इन्फेक्ट कर रही हैं। और इतने बड़े स्केल पे यूरोप और नॉर्थ अमेरिका में बर्ड फ्लू फैल रहा है कि आप केवल इन बर्ड्स को मार के इसको कंट्रोल कर पाओ, ऐसा एक्चुअली में हो नहीं पा रहा। तो इस समय पे यूरोप और नॉर्थ अमेरिका में बड़े स्केल पे एवियन इन्फ्लुएंजा का एक पैथोजेनिक स्ट्रेन फैल रहा है और उसको कंट्रोल हम कर नहीं पा रहे हैं। बर्ड को कल करके, बर्ड को बड़ी तादाद में मारने के बावजूद भी हम इस पर्टिकुलर स्ट्रेन को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं। फिर एक और न्यूज़ है कि भैया एस्ट्राजेनेका वैक्सीन से एक रेयर ब्लड क्लॉटिंग की डिजीज हो सकती है। देखिए थ्रोम्बोमाइसिस, थ्रोम्बोसिस, थ्रोम्बोसिस ब्लड क्लॉटिंग से रिलेटेड होता है। इसमें एक टर्म है थ्रोम्बोसाइटोपेनिया सिंड्रोम। ये जो टीटीएस नाम का सिंड्रोम है जिसको आप बोलते हो थ्रोम्बोसिस विद थ्रोम्बोसाइटोपेनिया सिंड्रोम, ये एक ब्लड क्लॉटिंग की कंडीशन हो सकती है अगर आपने एस्ट्राजेनेका की कोविड वैक्सीन ली है। यूरोपियन कंट्रीज और यूनाइटेड स्टेट्स के हेल्थ डाटा से पता चलता है कि अगर आपने एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन ली है तो टीटीएस से आप इन्फेक्ट कर सकते हो। तो इसीलिए यहाँ पे वार्न किया जा रहा है दुनिया भर की सरकारों को और मेडिकल एक्सपर्ट्स को कि अगर अगली कोई वैक्सीनेशन वेव चलाते हो एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन से, तो ये भी कंसीडर कर लेना कि इस पर्टिकुलर वैक्सीन से एक रेयर हेल्थ कंडीशन हो सकती है जिसका नाम है टीटीएस, ठीक है, थ्रोम्बोसिस विद थ्रोम्बोसाइटोपेनिया सिंड्रोम। तो यहाँ पे खत्म होता है आज का डिस्कशन दोस्तों। I hope आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला हो, डिटेल में चीज़ें मैंने आपको समझाई हैं। Thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर कर देना, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना, Telegram Group ज्वाइन कर लेना, ज़्यादा से ज़्यादा लोग साथ लेक्चर को शेयर करें। Good bye.